प्रभात कवर की चुनावी चर्चा में आपका स्वागत है नमस्कार मैं हूँ अजय कुमार और आप देख रहे हैं प्रभात कवर की चुनावी चर्चा का कारीक्रम तो हम इस कारीक्रम में बात करेंगे कि बिहार की चालीस में से चौथे फेज के ताहट जिन पांच सीटों पर मतदान होना है तेरा तारीक को उसके लिए आज चुनाव प्रचार थम गया और ये काफी महत्वपून फेज होने जा रहा है क्योंकि इसमें दो केंद्री मंत्री चुनाव मुकाबले में है और ये फेज इसलिए भी महत्वपून है कि चालीस में से लगवग आधी सीटों पर इस फेज के साथ चुनाव संपन्न हो जाएगा तो ऐसी इस्थिति में हम दरभंगा, उजियारपूर, समस्तिपूर, बेगु सराय और मुंगेर, मुंगेर लो किसका पड़रा भारी है इस चुनाव में इस पर चर्चा करेंगे और हम जानने की कोशिश करेंगे कि अब तक के चुनाव प्रचार के दौरान कौन से मुद्दे हावी रहे और इसके साथ साथ जानने की कोशिश करेंगे कि जो तीन फेज के दौरान मद्दाताओं की करने से पहले एक और जानकारी देदे कि कल रवीवार को प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का पटना में रोट सो होने जा रहा है और इस रोट सो के कारण ऐसा माना जा रहा है कि पटना सहित जो आस पास की सीटे है उसको भी वह कहीं न कहीं असर डालने लाइग हो सकता है तो रोट सो की तैयारी प्रसासिनिक तैयारी लगातार चल रही है और पटना में डाकमंगला चवराहे से इस रोट सो की कल साम 6 वजे शुरुवात होगी तो अब हम आते हैं आज जिन पांच सीटों पर चुनाव प्रचार थम गया उन सीटों पर क्या है तस्वीर और किस प्रत द्रवंगा लोकसभा सीट जो है वो मितलांचल का एक प्रमुख इलाका है और प्रमुख चुनावी छेत्र है वहां से कई परेवरे नेताओं का चुनावी आगाज होता रहा है इस बार भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी की चुनावी सभा हुई है और जो अपोजीशन महागटवंदन कहें तो उनमें तेजस्वी यादव हो या मुकेश सहनी हो या और और भी नेताओं का वह रहा है द्रवंगा से इस बार गुपाल जी ठाकूर जो दूसरी बार लोकसभा का चुनावी लड़ने जा रहे हैं बीजेपी से एंडिये ने भारतिये जनता इन द्रवंगा सीट पे चुनाव का प्रचार थम गया अब अगले 36 गंटों में वोट होना है तेरह तारिक की सुबस साथ वजे से मतदान होना है वहाँ तो इस चुनाव में खास तोर से द्रवंगा का माना जाता है कि वहां के वोटर काफी जागरूक होते हैं पर्टिकु सांचल में या खास तोर से द्रवंगा में देखिए मुद्दे की बात हम लोग करें तो इस बार जो पॉब्लिक से जुरा हुआ मुद्दा है वह कमोवेस लगता है कि जैसे जैसे चुनाव का दिन करीब आता है वह एक तरफ हो जाता है और दूसरी तरफ वह समीकरन चाह ज खुलने वाला है एरपोर्ट बना है सरकें बनी है तो इंडिय का आगाज उस पर है दूसरी और महागटवंदन ने कहा है कि वह हम स्टेट लेवल की जो राज की नीतियां है चुनाव नौकरी की नौकरी का मामला हो या फिर अब तक नहीं खुल पाया है उसको वह मुद्द तारीकों वो किस पार्टी या किस उमिद्वार के पक्स में अपना बोट वो डालते हैं क्या लगता है मितलेश जी ललीत यादव कितने कारगर सावीत होंगे यह तो वोट का या उनका जो समिकरन है वो सामने दिखेगा ललीत यादव के साथ जैसे राजत का कोड़ वोट उनका माई समिकरन वो कह रहे हैं इस वार सहनी वोटर को भी वो अपने साथ जोडने का और कुसवाः वोटरों को जोडने का दावा करते हैं लेकिन इंडिये की बात करें तो वो अपने दोजार उनीस का जो उनका कोड़ वोट है वो उसमें और एड करने की बात वो दावा कर रहे हैं तो दावे तो दो तर बराबर हैं अब मतदाताओं का देखना है कि वो तेरा को किस गठवंदन की और ज्यादा उनका जुका होता है तो अब हम लोग मितलेश जी बात करते हैं उजियारपूर सीट को लेकर जी उजियारपूर में दो हजार नौ दो हजार चौदा दो हजार उननीस दो चौता और उननीस के नित्यानंद्र रायकज़ में राज्या मंत्री है वो खड़े हैं भाज़का की ओर से और आलोюсь उमिद्वार हैं और पिछली दxit रवी खड़े थे और इजियारपूर सीट को कि हम लोग उनका महत्व मंत्री है nosso सभाए है है उज्यार्पुर में और ये केंद्र सरकार की भी प्रतिष्ठा फसी हुई है इसलिए कि निद्यानंद्रा एक केंद्री गडियराज मंत्री है देश में उनकी पहचान है और इस वार चुनावी संगर्स में उनका ये सीट जो है ये पुड़े देश में चर्चा कवी से राजनीत में सक्रिय रही है तो एक पुल मिला के राजनीतिक परिवार है और वो लोकल वहां से जुड़े हुए रहे हैं नित्यानंद राय का भी घर उसी आसपास में है तो मुकाबला बड़ा ही रोचक है दिल्चस्प है और टफ है वहां इसी प्रेज में एक सीट है समस्ति पुतरी और सनी उर कांग्रेश के सनी हजारी ये महिश्वर हजारी के बेटे है तो बड़ा ही दिलचस्प है संस्ति पूर का हो गया है और दाता अब तेरा तारी को पता चलेगा कि की सुमिद्वार के पक्ष में जादा उतरते हैं मितलेश जी ये समस्तिपूर सुरक्षित सीठ है पिछले आप देखें दोजार उन्नीस में लोचपा के जो अध्यक्स थे राम विलास पासवान उनके सबसे छोटे भाई रामचंद् स्राज है वो लोचपा से सांसद हुए चुनाव जीते उप्चुनाव हुआ इस वार जो है इस्तिति बदल गई है सबस्तिपूर में दोनों नए उमिद्वार हैं दोनों कम उम्र के उमिद्वार हैं जो सांभवी चौदरी को लोचपा राम विलास अब ने उनको जर दूसरे मंतृ महाईसूराज हुए उनके बेटे हैं सनी हाजारी उनको कंग्रेस ने मैं उमिद्वार वनाया है Despite सब्सक्राइब को पीटा थे उनकी पृतिष्टा मैं सब्सक्राइब की प्रतिष्ठा और कि व म chains जिनकी बहू है सामभरी चौधरी उनकी परतिष्ठ報 की कर्दीश्था केंद्र सरकार की परतिश्था और राजी सरकार की परतिश्था एंडिये की फोर हैं ऑर महागट वंधन की अनुमिलाकर परही रोचक चारी सम्र त से वह कई बार के सांसद्रे विधायक भी रहे इसी चरण में एक और सीट जो काफी जिस पर सबकी नजर लगी हुई यह बेगू सराय की सीट है यहां से फायर ब्रान नेता बाजपा के गिरिराज सिंग है और उनके मुकाबले भाखपा ने उमिद्वार अपना बनाया है और बचवाणा से वह विधायक रह चुके हैं कई बार और इस बार उनकी उमिद्वारी की गई है और पिछले चुनाव में इसी सीट से खड़े थे कनिया कुमार जे निव के छात्रसंग के अध्यक्ष जो इस बार दिल्ली में मनोज तिवारी के खिलाव कॉंग्रेस से खड़ हैं बाद में यहां चुनाव हारने के बाद गिराज सिंग के हाथो वह भागपा छोड़कर कॉंग्रेस में सामील हो गयते हैं तो बेगु सराय को लेकर भी काफी रस्ताकसी चल रही है और वहां पिछले चुनाव में गिराज सिंग ने कनिया कुमार को काफी अंतर से हराया इस बार यह माना जा रहा है कि जो तीसरा कौन पिछले चुनाव में बना था तन्वीर हसंद साहब ते राजत के प्रतियासी जिनको करीब डेड़ लाग के आज पास वोट मिले थे तो इस बार आमने सामने का मुकाबला माना जा रहा है मितले जी बेगु सराय में क्या तज चर्चीत रहा था वो कनया कुमार मैदान में उत्रे थे पहली बार जेनिव चात्रसंग की राजनीत से अलग हटके वो संसद्य राजनीत में आये थे और CPI ने उन्हें हातों आत लिया था कम उम्र के उमिद्वार थे और पॉपलर भी थे इस कारण में बेगु सराय पिछल गिरिदाज सिंग फिर इस वार उमिद्वार है पिछली दफा उनको 6 लाग से अधिक बोट आये थे जबकि कनया कुमार को करीब 2,79,000 बोट मिले थे और राजत के जो तन्वीर हसंते उन्हें करीब 2 लाग के करीब उससे थोड़ा सा कम उनको बोट आये था लेकिन इस वार आमने सामने की लड़ाई है तो गिरिदाज सिंग को जितने बोट मिले थे वो बोट बरकरार रख पाएंगे या नहीं रख पाएंगे या फिर अवधेश कुमार राय के पक्स में पूरा महागटवंदन का बोट एक जूट होगा यह अब कुछ तेरा तारिक को सामने दिख और लंबे समय तक उनका जनाधार रहा और संसदिय राजनीती में उनके सांसद और विदायक भी चुनकर वहां से आते रहे हैं लेकिन इस बार क्या होगा या देखना दिल्चस्प होगा अब हम चलते हैं मूंगेर में राश्टिय जनता दल के राश्टिय अध्यक्ष रहे ललन सिंग एक और हैं तो दूसरी और है अनीता कुमारी जेहां अनीता कुमारी की साधी अभी पिछले कुछ दिन पहले हुई असोक मातों से जो काफी बाहु बली माने जाते रहें उस इलाके में और तकरीबन 17 साल हाफ राधिक मावलों में वह जेल में रहे बाद में वह पर छूट कर बाहर आये और चुनाव से ठीक पहले उनकी साधी हुई और टिकट मिला राजत की ओर से उनकी पतनी अनीता दुवी को तो इस सीप पर भी काफी दिल्चस्प स्थिती बनती जा रही है और इस पर भी सारे लोग नजर टिकाए हुए है कि वहां क्या होता है को लेकर क्या है इस सिती मुंगेड लोग सवा सीट की बराही रोचक कहानी है अनन सिंग जो पुर्वे विधायक है मोकामा के अभी उनकी पतनी विधायक है और अभी हम लोग ने देखा कि जब नितीज सरकार विधान सवा में बहुमत प्राप्त कर रही थी तो नीलम देव भी राजत की ओर से इंडिये की ओर आ गई और उसके बाद से ही ऐसा लगा कि अनन सिंग को रहत मिल सकती है कानूनी और वो जेल से रिहा हो सकते हैं ठीक चुनाव के पहले उनको पेरोल मिला है हलांकि कोट ने उनको पाडिवारिक संपत्ति के बटवारा का जो कारण ने उन दियक्ष भी रह चुके हैं उनको अनन सिंग के बाहर आने का कितना लाब मिलता है यह 13 तारीकों देखना होगा लेकिन उनका मुकावला जो है एक महागटवंदर की अनीता देवी जो बाहुवली असोक महतों की पत्नी है वो पत्नी है लेकिन उनका एक समाजिक आधार भी चुनाव में बनता जाया है जो इलाके के लोग बताते हैं कि जो विखराव का बोट इसकी गोलबंधी महागटवंदर की और होगी और महागटवंदर के जो खिलाप का बोट है वो ऑन्डिय कोर जाएगा तो मामला बराबर का वहां दिकना नहीं पल अब 13 तारीकों यह साम मुंगेर सीट को लेकर बाहु बली अनन सिंग और बाहु बली अशोक मतु जी इन दोनों का नाम काफी सुर्कियों में बिल्कुल बिल्कुल और इसका फैदा यह देखना होगा कि ललन सिंग इस वार भी वो जीत कर संसत पहुंचते हैं या फिर अनिता देभी का मामला आगे मुंगेर को लेकर क्या रहा मुद्दा अब तक क्या मुहां से चीजें निकल करा रही है सामने मुंगेर की जो सीटे है या मुंगेर की आसपास का जो है वो टाल छेतर भी है किसान का भी एरिया है विगास का मामला है गंगा नदी अभी मुकमंत्री की सभा हुई थी मुकमं है तो एक तो किसानों की समस्या है टाल्चित्र की समस्या है मुगेड में मैं जमालपुर रेल कारकाना है पिस्टल जो तो सारा हुआ करता था योगा स्रम है वहां मुंगेर में उसके लिए भी लोग जानते हैं दुनिया भर में उसका काफी नाम है तो इस वार वहां के मतदाता की सोर अपना रुख करेंगे यह देखने वाली नौजवानों को लेकर भी मुद्दा कहा जा रहा है कि रोजगार का सव तो जैसे इंडिये के प्रमु घटक दल है जदियू जदियू के नेता है मुखमंत्री मुखमंत्री ने लगातार का है कि वह अभी दस लाक नौक्रियां देंगे अगले साल दोजार पचीस के दिसंबर तक और अभी चार से पांस लाक दी गई है अपोजीशन जो प्रमु घटक देजस्पी आदब उन्होंने भी यह मामला उठाया है कि उनके रहते हुए प्छले 17 महिने में नौक्रियां दी गई तो नौक्री और रोजगार का दोनों और से मुद्दा उठाया जा रहा है और दोनों और से युवाओं को यह समझाया जा रहा है कि नौक का दे आज हैं तो हम सभा होगी और कल वह साम पतना पहुंच जाएंगे तो साथ बजे से साम से दो गंटे पत्ना का तब अग्वार रहे हैं वहाँ से उन रोट सो उनका शुरू होगा और सहर के बीचों बीच एक्जिबिशन रोट को क्रॉस करते हुए कदम कुवा होते हुए वो पुराना रूपक की सीटे हैं उसमें चुनावी सवा भी होंगी तो कुल मिला के तयारे भी है पर सुरक्षा के काड़ों से कल जो साम में साथ प्रधानमंत्री के आगमन के एक घंटे के आसपास एरपोट का ट्राफिक स्लो होगा या बंद हो सकता है और पटना जंक्सन पहुंचने वाले जो र पटना में पटना पूलिस की टीम सुरक्षा को भी देख रही है धन्यवाद मितलेश जी अभी मितलेश जी बता रहे थे कल साम मुक्तान मंत्री के रोट सो में क्या कुछ होने वाला है उसकी क्या प्रसाजिनिक तैयारी है इस संदर में हमें दीजिए इजाजत बहुत हार नहीं